Hello everyone, good afternoon. आप सभी का स्वागत है Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है फरिया और हम आज से स्टार्ट कर रहे हैं UP Police Constable 2023 के लिए नया बैच स्टार्ट हो रहा है। यस, कल की क्लास में आपने देखा होगा कि कल की जो क्लास हुई थी और इनफैक्ट बहुत सारे वीडियोस और शॉर्ट्स भी अपलोड किए जा चुके हैं जिसमें हम ये डिस्कस कर रहे थे कि UP Police की जो भर्ती है ना उसका नोटिफिकेशन आ गया है। साठ हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज़ को डिस्क्राइब किया गया है कि ये आने वाली हैं और आप सभी जानते हैं कि अगर नोटिफिकेशन आया है तो इसका मतलब ये है कि एग्ज़ाम भी सभी लोग बहुत तेज़ी से तैयार कर रहे होंगे, है ना। तो एक कह सकते हो कि नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं नए एंथुजियाज्म के साथ और एक नई खुशखबरी भी है, है ना। नया साल आने वाला है, उससे पहले हम क्या कर रहे हैं, बैच स्टार्ट कर रहे हैं और अपनी तैयारी क्या करेंगे, पूर्ण करेंगे, पूरी करेंगे, ठीक है। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अब तक, बहुत सारे लोग होंगे ऐसे जो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके होंगे बैचेस को और पढ़ाई कर चुके होंगे। Mahendras के जितने भी ऑफलाइन ब्रांचेस हैं आप उनमें भी जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। बैचेस स्टार्ट कर दिए गए हैं। ऑनलाइन जो भी लोग फैसिलिटी लेना चाहते हैं तो हम इसमें जो है प्रैक्टिस सेट लेकर के आ रहे हैं। दो बजे से मेरी क्लास रहती है, इससे पहले मैथ्स की क्लास होती है जो UP Police कांस्टेबल से ही रिलेटेड है। इस पे नया बैच आज से ही स्टार्ट किया गया है। जैसे ही वैकेंसी आई है वैसे ही हम लोगों ने भी क्या किया है, ये प्रोसेस स्टार्ट किया है। uh, नमस्ते Ritesh Agarwal, welcome to the class, welcome to the session. अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आपको क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है ताकि जितने भी नई क्लासेस हों या नए वीडियोस अपलोड हों उन सब के बारे में आपको लगातार इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, ठीक है। Welcome, welcome to the class, welcome to the session. अगर आप अब तक मेरे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जीएस बाय फरिया मैम का टेलीग्राम चैनल है, आप उस पर ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें एक चैट ग्रुप भी है, आ, उसमें भी आप अपने डाउट्स या क्वेश्चंस मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। इनफैक्ट जो आज की क्लास थी उसके बारे में अपडेट भी मैंने इसी ग्रुप पे शेयर किया था, पीडीएफ शेयर किया था, नोटिफिकेशन का लिंक आपके साथ शेयर किया था, वो सारी चीज़ें हम इसी ग्रुप पे शेयर करते रहते हैं। GS by Faria ma'am channel का नाम है, टाइप करके भी ढूंढ सकते हो, वरना बेस्ट तरीका है क्यूआर कोड है, स्कैन करिए, डिजिटल इंडिया राइट, तो क्यूआर स्कैन करिए और डायरेक्टली पहुंच जाए। अब देखो, अगर हम UP Police कांस्टेबल की बात करें कि ये जो भर्ती आई है तो सबसे पहले तो आपको ना पूरा सिलेक्शन प्रोसेस पता होना चाहिए। किसी भी एग्जाम की तैयारी करने से पहले ना उसका पूरा प्रोसीजर पता होना चाहिए कि आप किस चीज़ के लिए तैयारी कर रहे हो। यही नहीं पता है तो फ़ायदा क्या है तैयारी करने का, है ना। अगर यही नहीं पता है तो आप तैयारी करोगे क्या मतलब उस चीज़ का, ठीक है। तो अगर हम पूरे प्रोसेस को देखें तो ऑब्वियसली पहला स्टेज क्या होता है आपका, रिटन एग्जाम होता है, एमसीक्यू बेस्ड होता है, है ना। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं इसमें, जिसमें एक क्वेश्चन चार ऑप्शन और एक ही करेक्ट होता है उसमें से, ठीक है। ये रिटन स्टेज होती है जो पहली स्टेज होती है। एक कट ऑफ आता है, कट ऑफ के बाद सेकेंड स्टेज में जो लोग पहुंचते हैं उनके लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, ठीक। ऑब्वियसली अगर Police की भर्ती हो रही तो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट तो डेफिनेटली होना ही होना है, है ना। फिजिकल मेडिकल टेस्ट होता ही है।
उसके बाद वो जो क्लियर कर लेते हैं थर्ड स्टेज थर्ड स्टेज पे पहुंचते हैं, वो है आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट। ठीक है, हाइट रिक्वायरमेंट्स क्या है, चेस्ट रिक्वायरमेंट्स क्या है, वो सारी रिक्वायरमेंट क्लियर करने के बाद आपका फाइनल भर्ती हो जाती है। ठीक है, तो पहले हमारा फोकस क्या होगा, पहली इस चीज़ पे रिटन एग्जामिनेशन पे फोकस करना है, क्वालिफाई करना है पेपर को, और उसके बाद फिजिकल तो आपको क्या करना है, लगातार मेंटेन करके रखना है, रनिंग वगैरह करते रहा करो, बायो जो खाना पीना है आपका, जो डाइट ले रहे हो, वो सारी चीज़ें आपको मेंटेन होनी चाहिए। ठीक है, अगर पैटर्न की हम बात करें कि एग्जाम में पैटर्न क्या आता है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो क्योंकि फर्स्ट पे हम फोकस कर रहे हैं, एमसीक्यू बेस्ड है। टोटल टाइम कितना दिया जाता है, दो घंटे का समय होता है, है ना, वन ट्वेंटी मिनट्स है, दो घंटे का समय होता है। ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन है, यानी चार ऑप्शंस होंगे आपके लिए, एक क्वेश्चन के चार ऑप्शंस होंगे, ऑब्जेक्टिव बेस्ड है। अब एग्जाम में ना मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि पूछा क्या क्या जाता है, है ना, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, क्या चीज़ पूछी जाती है। तो इसमें चार सेक्शंस कह सकते हो आप जो चीज़ें पूछी जाती हैं। पहली चीज़ जनरल हिंदी, बहुत इंपॉर्टेंट होता है जनरल हिंदी, क्योंकि होता क्या है, मैथ्स रीजनिंग बच्चे पढ़ के जाते हैं और हिंदी को बिल्कुल अवॉइड कर जाते हैं। UP का पेपर है तो UP के पेपर में Hindi is the deciding factor, है ना। जीएस तो हम पढ़ते ही हैं, मैथ्स रीजनिंग पढ़ते ही हैं, बट आप थोड़ा सा मेहनत अगर हिंदी पे कर लो तो डेफिनेटली पेपर क्वालिफाई हो जाता है। Good afternoon Momo Mars, good afternoon, welcome to the session. ठीक, जनरल नॉलेज, जनरल नॉलेज इसमें आप जनरल स्टडीज भी इंक्लूड करते हो, general knowledge plus general studies. फिर numerical and mental ability test, mental aptitude, intelligence या रीजनिंग आप कह सकते हो। ये पोर्शन है जो कवर, कवर किए जा रहे हैं। अ, जो जी के जी एस का पोर्शन है वो हम कवर कर रहे हैं, मतलब दो बजे की क्लास होती है उसमें कर रहे हैं। बाकी मैथ्स रीजनिंग का जो पोर्शन है वो सर कवर कर रहे हैं। आई थिंक आपने उनका सेशन ज्वाइन किया होगा, नहीं किया है तो कल से डेफिनेटली ज्वाइन कर लेना, है ना। एक बजे से उनका सेशन होता है तो उसको भी ज्वाइन कर लेना। टोटल मार्क्स की अगर हम बात करें, डेढ़ सौ क्वेश्चन आ रहे हैं तीन सौ नंबर के, है ना, डेढ़ सौ क्वेश्चन हो रहे हैं तीन सौ नंबर के, यानी दो नंबर का एक क्वेश्चन होता है, है ना, दो नंबर का एक क्वेश्चन हो रहा है। नेगेटिव मार्किंग भी है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये चीज़ को ध्यान रखना है कि नेगेटिव मार्किंग है पेपर में, तो ऐसा नहीं कि बिल्कुल अंधा गैस लगा करके आना है आपको, इंटेलिजेंट गेस लेने हैं पेपर में। देखो बिना गेस लिए, बिना आ, मेहनत किए तो ऐसा नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। डेढ़ सौ क्वेश्चंस अगर आ रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चंस आते हो आपको, है ना। कुछ क्वेश्चंस में रिस्क लेना पड़ता है, कुछ क्वेश्चंस में डाउट होते हैं, बट कैलकुलेटेड रिस्क लेना है। क्यों? क्योंकि इसमें जीरो पॉइंट फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी है। ठीक है, तो ये है पूरा पेपर। अच्छा, पेपर इंग्लिश और हिंदी दोनों में पूछा जाता है, है ना, एक तरफ इंग्लिश होगा, एक तरफ उसका हिंदी अनुवाद होता है, तो दोनों तरीके के पेपर्स क्वेश्चंस आते हैं। But again I would suggest, जितने भी लोग मेरे साथ पहले भी जुड़ चुके हैं उनको पता होगा कि जितने भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स हैं, इंग्लिश पे ज़रूर फोकस करें। क्वेश्चंस अभी आप पढ़ोगे, कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे जिसमें शब्द जो है इंग्लिश का होगा, है ना, शब्द इंग्लिश का होगा बट वो हिंदी अनुवाद में बिल्कुल अलग हो जाता है, तो इसलिए आपको हिंदी इंग्लिश दोनों पे फोकस करना है, ठीक है। अब अगर हम पैटर्न को देखें पूरी तरीके से, पैटर्न कि क्या कितने नंबर का आ रहा है, किस तरीके से पूछा जा रहा है। आई होप क्लियर है सभी को, दिख रहा होगा, है ना। अच्छा, वैसे जितने लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं आप सभी का स्वागत है। एक बार ना सेशन में आप हेलो हाय गुड इवनिंग लिख दिया करो ताकि पता चलता रहे कि कितने लोग सेशन में जुड़े हुए हैं लगातार। पता रहना चाहिए, है ना, कि मेरी बातें क्लियर हो रही हैं, ऑडियो विजुअल क्लियर है या नहीं है। देखो जनरल नॉलेज की अगर हम बात करें, सामान्य ज्ञान की, कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं इससे, 38 क्वेश्चंस आ रहे हैं। दो नंबर का एक क्वेश्चन है, यानी 76 मार्क्स आपको मेरे सेशन से मिलने वाले हैं, है ना। GS का जो पार्ट है, GS जो हम कवर कर रहे हैं, GS में से 38 क्वेश्चन आ रहे हैं, 38 क्वेश्चंस, यानी मेजर चंक जो है बना रहा है आपका GS 76 मार्क्स का। उसके बाद देखो फोकस किस पे, हिंदी पे, है ना, 74 नंबर का हिंदी। उसी तरीके से मैथ्स को और न्यूमेरिकल एबिलिटी अगर आप देखो तो इससे भी क्या 76 मार्क्स के क्वेश्चंस आ रहे हैं। और इधर 74 नंबर का आपका इंटेलिजेंस क्वेश्चन या रीजनिंग के पोर्शन से आ रहा है, ठीक है। तो मेरा जो सेक्शन है वो GS का पार्ट है, यानी हम फोकस करेंगे कितने, 76 मार्क्स पे फोकस करेंगे। पूरी की गारंटी नहीं लेते हैं कि 76 नंबर आ ही जाएंगे, लेकिन अगर आप मेरे साथ सेशंस में जुड़े रहे, जितने भी हम प्रैक्टिस सेट्स कर रहे हैं, तो एटलीस्ट एटलीस्ट इसमें से 38 में से कम से कम 33 से 32 क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आपके पढ़े हुए सुने हुए होंगे। कुछ क्वेश्चंस देखो ऐसे होते हैं ना जो करंट वाले होते हैं, जो स्टेट के रिलेटेड होते हैं, उन क्वेश्चंस में डाउट होता है कि वो क्वेश्चन कहाँ से पूछ लें, है ना। तो लमसम लमसम एवरेज लेकर के चलते हैं कि हम इस 38 में से 32 से 30 क्वेश्चन पे फोकस करेंगे जो हमें आने ही चाहिए, है ना, ठीक है। ये पूरा आपका सीक्वेंस है कि किस तरीके से पैटर्न आ रहा है, क्या आ रहा है। देखो पैटर्न समझना इसलिए ज़रूरी है, बिना पैटर्न समझे किसी भी एग्जाम में आप तैयारी नहीं कर सकते उसकी, ठीक है। अब क्योंकि मेरा GS का पोर्शन है तो GS में क्या सिलेबस हम कवर करेंगे या GS का जो सिलेबस मेंशन किया गया है नोटिफिकेशन में वो क्या है। बहुत सारे टॉपिक्स हैं, दस टॉपिक्स इधर लिखे हुए हैं, दस टॉपिक्स इधर हैं, यानी लगभग बीस टॉपिक्स हैं। इन शॉर्ट अगर हम समझें तो क्या क्या है, ज्योग्राफी से क्वेश्चन होते हैं, पॉलिटी से क्वेश्चन आएंगे आपके, साइंस के थोड़े बहुत क्वेश्चंस होते हैं, साइंस बहुत ज़्यादा फोकस नहीं होते, एक आध क्वेश्चंस कभी आ गए तो आ गए, हिस्ट्री डेफिनेटली क्वेश्चंस आएंगे, और इकोनॉमिक्स, ठीक है, इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र से क्वेश्चन रहते हैं, एनवायरनमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एनवायरनमेंट का जो पोर्शन है ना उसको ज्योग्राफी के साथ क्लब करते हैं, है ना, ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट का क्वेश्चन क्या करते हैं, क्लब करते हैं।
जीके और GS के क्वेश्चन जो पढ़ के जाते हैं वो कभी नहीं आते हैं। गोविंद वर्मा, इसका मतलब ये है कि आप पेपर एनालाइज नहीं कर रहे हैं, है ना। अगर आप पेपर एनालाइज नहीं कर रहे हो तभी, इसीलिए हमने सेशन की शुरुआत ही ऐसे की है कि हम पेपर समझेंगे, सिलेबस क्या है, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्योंकि आप जीके GS क्या पढ़ के जा रहे हो, जीके GS बहुत वाइड टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, कितना पढ़ के जाओगे, है ना। तो इसलिए लिमिटेड चीज़ों पे फोकस करेंगे, बट जिनसे क्वेश्चंस आने की संभावना बनती है हम वो फोकस करेंगे, ठीक है। तो मेरे जो सेशंस होंगे उसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे और उससे रिलेटेड मॉक पेपर भी बनाए जा रहे हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि किस तरीके से चीज़ों को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। मोटा मोटा अगर आप सिलेबस को देख लो कि क्या क्या चीज़ें सिलेबस में आ रही हैं। देखो इंडिया के बारे में साइंटिफिक प्रोग्रेस या न्यूज़ जो इम्पोर्टेंट है साइंस से रिलेटेड, अवार्ड्स हैं, लैंग्वेजेस हैं, books, author, script, capital, currency, sports, current affairs, है ना। करंट अफेयर्स बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, उसमें क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होंगी हम धीरे धीरे करते जाएंगे। भूमि जैन पूछ रही हैं मैम कितने क्वेश्चंस होते हैं। देखो बेटा 150 क्वेश्चंस होते हैं, 300 नंबर का पेपर आता है, हम ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपका सेशन मिस हो गया कोई बात नहीं, वीडियो की शुरुआत में चले जाना, आपको मिल जाएगा पूरा। Good afternoon Babita, good afternoon, नमस्कार। ठीक है, ज्योग्राफी में सॉरी GS में और क्या पोर्शन है, इंपॉर्टेंट डेज और डेट्स के बारे में क्वेश्चन होता है कि जैसे ह्यूमन राइट्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है या उस साल की थीम क्या रही है, उन सारी चीज़ों पे। Human rights, natural resources, organisations, environmental, Indian economy, Indian constitution, देखो पॉलिटी का पार्ट आ गया, वर्ल्ड ज्योग्राफी हो गया, रिसोर्सेज, इंडियन एग्रीकल्चर, ये आ गया आपका इकोनॉमिक्स का पार्ट, ठीक है। साइंस एज सच मेंशन नहीं है, लेकिन आपने देखा कि उसमें मेंशन था क्या, scientific organisations and scientific achievements या करंट अफेयर्स, तो इनसे रिलेटेड चीज़ें एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, ठीक है। अब अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में क्या क्या चीज़ें आएंगी, कवर की जाती हैं। एंशिएंट, मिडीवल, मॉडर्न, जनरली जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मॉडर्न इंडिया से पूछे जाते हैं, है ना। एंशिएंट और स्पेशली मिडीवल में आर्किटेक्चर वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं होते हैं, ठीक है, ठीक है। अच्छा, जितने भी लोग अभी मेरे साथ जुड़े हैं आप सभी का स्वागत है, वेलकम टू द सेशन, ठीक है। अब हमने पूरा सिलेबस, पूरा पैटर्न समझ लिया कि किस तरीके से क्वेश्चंस आ रहे हैं, हमें किस चीज़ पे फोकस करना है। अब आपको पूरा बता देते हैं कि सेशन में हम कैसे लेकर के चलेंगे। Question, answer, thirty seconds with explanation, ठीक। तो शुरू करें एमसीक्यूज को। चलो, पहला सवाल है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम भारत के बाहर से होता है? Which of the following rivers originate outside India? Bharat के बाहर किस नदी का सोर्स है? ब्रह्मपुत्रा, गंगा, यमुना या फिर नर्मदा, है ना। किस नदी की सोर्स इंडिया के बाहर है?
Hello, good evening, good evening. Ma'am मेरा एससी में seven eight nineteen ninety from form भर सकते हैं या नहीं? uh, बबीता आप एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक करो, है ना, कि उसमें क्या डेट ऑफ बर्थ मांगा है, हाइट वेट रेशियो भी उसमें दिया हुआ है, तो आप एक बार वो चेक करो, क्योंकि इतनी ज़्यादा डिटेल में मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है कि किस कैटेगरी में कितना एज रिलैक्सेशन दिया गया है। ठीक है, हाँ, तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका? करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए ब्रह्मपुत्र, है ना। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए ब्रह्मपुत्र। अब ब्रह्मपुत्र नदी की अगर हम बात करें तो ये कहाँ से ओरिजिन करती है? मानसरोवर लेक, ठीक है। अगर स्पेसिफिकली नाम बात करें कहाँ पे, तो राकाश ताल, है ना, राकाश ताल या राकाश लेक जो जगह है वहां से ब्रह्मपुत्रा की शुरुआत होती है। ये चाइना तिब्बत के बॉर्डर पे है ब्रह्मपुत्रा नदी, है ना। जब इंडिया में एंटर करती है तो दिहांग नाम से एंटर करती है, एक U shape hair pin bend बनाती है और तब ये जो है इंडिया के असम वाले एरिया से एंटर करती हुई आगे बढ़ती है। ठीक है, तो इंडिया के बाहर स्रोत है किस नदी का? आपकी ब्रह्मपुत्र नदी का। ठीक है, चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। ये इग्लू क्या होता है? What is an igloo? ये जो शब्द है आपने सुना होगा इसके बारे में, कई बार ही आप पढ़ते हैं न्यूज में भी कि ये इग्लू क्या होता है, है ना। A type of animal hunted by Kalahandi nomads. Kalahandi खाना बदोश शिकार करते हैं किसी तरीके के एनिमल का, उसका नाम है, है ना। Type of animal domesticated by the natives of Australia. कठोर बर्फ की सिल्ली से बनाया जाता है एक झोपड़ी या घर, या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर टू, और जितने भी लोग आंसर दे रहे हैं ना, तो अपने ऑप्शन के आगे क्वेश्चन लिख दिया करो, क्योंकि होता ये है कि कमेंट्स लेट आते हैं मेरे पास, है ना, इंटरनेट इश्यूज की वजह से मान लो आपका कमेंट लेट आया तो वो पता नहीं चलता है किस क्वेश्चन का आप आंसर दे रहे हैं। देखो इग्लू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। क्या है? अ डोम शेप्ड हाउस और hut made up of blocks of hardened ice in which Eskimos live. अब अगर हम आर्कटिक एरियाज की बात करें, है ना, नॉर्थ पोल की तरफ चले जाओ, ध्रुवों की तरफ चले जाओ, साइबेरिया में चले जाओ जहां बहुत ज्यादा ठंडी होती है, तो वहां पे एक ट्राइब रहती है, उस ट्राइब का नाम होता है एस्कीमो, है ना।
अब जो एस्किमो जिस घर में रहते हैं ना, जो घर वो बनाते हैं उसे कहा जाता है इग्लू। इग्लू बनता है टोटली बर्फ का, है ना। जैसे अपने वहाँ ईंटें यूज होते हैं, ईंटें सीमेंट यूज होते हैं, तो वहाँ ईंटा या सीमेंट नहीं यूज होता है, वहाँ पूरी बर्फ यूज होती है, ठीक है। एक ऐसे पूरा डोम शेप का घर बनता है और उस यहाँ पे एक छोटा सा दरवाजा होता है जिसके अंदर इस एस्किमोज जा करके रहते हैं, तो उसको कहा जाता है इग्लू, ठीक है। अगले सवाल पे बढ़ते हैं। What is the result of disguised unemployment. देखो जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ना वो प्रैक्टिस सेट है, यानी GS के क्वेश्चंस हैं, मिक्स्ड होंगे। इसमें आपको ज्योग्राफी भी मिलेगा, पॉलिटी भी है, इकोनॉमिक्स भी है, हिस्ट्री भी है, सब कुछ मिक्स्ड है। एग्जैक्टली जैसे पेपर में आता है ना मिक्स्ड तरीके से, उसी तरीके से आ रहा है। डिस्गाइज्ड एम्प्लॉयमेंट या छिपी हुई बेरोजगारी का परिणाम क्या होता है? लेन देन की लागत में वृद्धि होती है, बाजार में लेन देन की कम क्षमता होती है, कुल उत्पाद में गिरावट होती है, या अनुत्पादक कर्मचारियों की संख्या में वृद्धि होती है। ट्राइब का मतलब होता है जाति। ट्राइब का मतलब होता है जाति। मैं कहाँ से हूँ? मैं लखनऊ से हूँ। महिंद्रा के हेड ऑफिस से आपके लिए क्लास लेकर के आ रहे हैं हम। देखो अनएम्प्लॉयमेंट की अगर हम बात करें, बेरोजगारी की बात करें, तो कई तरीके का अनएम्प्लॉयमेंट आप पढ़ते हैं इकोनॉमिक्स में। एक होता है साइक्लिकल, है ना। साइक्लिकल के मतलब मतलब पूरी साइकिल होती है, जैसे सीजनल आप कह सकते हो, साइक्लिकल या सीजनल कह सकते हैं, सिंपल कि मौसम के हिसाब से। जैसे एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें कि एक एक समय होता है जब आप धान की खेती करते हो, एक समय होता है जब आप गेहूं उगाते हो, है ना। तो जो लोग धान की खेती करते हैं वो गेहूं वाले सीजन में नहीं काम कर रहे हैं, जो गेहूं में काम कर रहे हैं वो धान में नहीं काम कर रहे हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, पर सीजन आप एम्प्लॉयड हो, उसके बाद कुछ सीजन ऐसा है जिसमें आप अनएम्प्लॉयड हो, ठीक है। एक तरीके का जो अनएम्प्लॉयमेंट आता है वो होता है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट या छिपी हुई बेरोजगारी। इसका मतलब क्या होता है, मान लो एक खेत है, है ना, इस खेत पे पहले दस लोग काम कर रहे थे, टेन फार्मर्स काम कर रहे थे और दस लोग पूरा काम कर रहे थे, जिसमें अनाज लगाना, काटना, फर्टिलाइजर डालना, सारा कुछ कर रहे थे। अब उसी में पांच लोग और आ गए। अब टोटल लोग कितने काम कर रहे हैं, पंद्रह काम कर रहे हैं, उतना ही काम कर रहे हैं। अगर ये पांच नहीं भी थे तो भी उतना ही काम हो रहा था, पांच आ गए तो भी उतना ही काम हो रहा है। तो ये जो पांच लोग हैं ना, ये कहलाते हैं डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयड, है ना। मतलब कि इनकी जरूरत नहीं थी, अब ये आ गए तो काम कर रहे हैं, ठीक है। तो अब डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट देखने से होता क्या है कि सॉरी uh, हाँ, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option number D, increase in the number of unproductive employees. मतलब ये जो पांच लोग आ गए ना, पांच लोग के आने से कोई बहुत ज्यादा एम्प्लॉयमेंट इंप्रूव नहीं हुआ गया या बहुत ज्यादा खेती नहीं बढ़ गई, ऐसा कुछ नहीं हुआ, बस अब ये आ गए, काम कर रहे हैं तो कर रहे हैं, है ना, वैसी चीज है। तो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब ये हो गया, ये जो एक्स्ट्रा लोग काम कर रहे हैं जिनसे प्रोडक्शन भी इंक्रीज नहीं हो रहा है, है ना, वो होता है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। अगले क्वेश्चन पे बढ़े।
थोड़ा फास्ट है, थोड़ा फास्ट है, चलो ठीक है, स्लो कर लेंगे, आराम आराम से करेंगे, डिस्कस करते हुए चलेंगे, नो प्रॉब्लम। फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है? मुकुंद जोशी पूछ रहे हैं फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है। देखो आपने पूछा है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, इसका मतलब ये होता है बॉटल नेक अनएम्प्लॉयमेंट भी कह सकते हैं। एग्जाम्पल, पहले कंप्यूटर था क्या? पहले के ज़माने में कंप्यूटर था? नहीं था, राइट। पहले टाइपराइटर का काम होता था, है ना। तो जिस इंसान को पहले टाइपिंग आती थी उसको एम्प्लॉयमेंट मिल जाता था, ठीक है, टाइपिंग आती थी मिल जाता था। अब उस कंपनी में टाइपराइटर हटा करके आ गया कंप्यूटर, उस जगह पे आ गया कंप्यूटर। अब उस लड़के को टाइपिंग टाइपराइटर पे आती थी, कंप्यूटर पे नहीं आती, ठीक है। तो अब वो उस पे नहीं जा सकता, कंप्यूटर वाले सिस्टम पे नहीं जा सकता, रीजन बीइंग कि उसके पास अब स्किल नहीं है, है ना। लैक ऑफ स्किल आप कह सकते हो, लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर कह सकते हो। मान लेते कि जैसे एक कंपनी है वो दस बॉटल्स का प्रोडक्शन करती है, ठीक है, दस बॉटल्स बना रही है, कोल्ड ड्रिंक की दस बॉटलें बनाती है, डिमांड बढ़ गई, लेकिन अब उस डिमांड के लिए आप वो ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि पास आपके पास मशीन ही नहीं है। वो मशीन सिर्फ दस बॉटल बना सकती है, वो बीस बॉटल बना ही नहीं पाएगी, है ना। तो इस तरीके के अनएम्प्लॉयमेंट को कहा जाता है फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट या फिर बॉटल नेक इंफ्रास्ट्रक्चर अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, क्लियर है। चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। Through which states does the Chambal river flow? Chambal नदी कौन कौन से राज्यों से होकर बहती है? चंबल नदी कौन कौन से राज्यों से बहती है? अगर फास्ट है तो थोड़ा स्लो कर देंगे, आराम से पढ़ेंगे, कोई टेंशन नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर, देखो अगर हम चंबल नदी की बात करें तो चंबल नदी बहुत अलग अलग तरीकों से फेमस रही है। पहली चीज़ ऑप्शन देख लेते हैं कहाँ कहाँ पे क्रॉस कर रही है। तो चंबल नदी जाती है उत्तर प्रदेश, एमपी और राजस्थान में, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा, ठीक है। एमपी, राजस्थान और UP में चंबल नदी बहती है। चंबल नदी फेमस है किस लिए? बैडलैंड टोपोग्राफी के लिए। देखो इसको हिंदी में भी बैडलैंड ही कहते हैं, ठीक है, बैडलैंड या रेवाइंस बोलते हैं। तो ये जो शब्द है ये याद रखना किस नदी से रिलेटेड है, बैड लैंड मतलब खराब ज़मीन होती है, बहुत आ, कह सकते हैं गहरे गहरे ना ज़मीन में कट्स बन जाते हैं। अब इतने खराब ज़मीन हो गई तो वहाँ पे आप किसी भी तरीके के अनाज नहीं उगा सकते हैं, तो वो ज़मीन कैसी हो गई है, अनुपजाऊ हो गई है, है ना, बैड लैंड बन गई है। तो चंबल रिवर अपने इसलिए फेमस है कि वो बैड लैंड बनाती है, रेवाइंस बनाती है। चंबल ऑब्वियसली किस और रीज़न से फेमस रहा है वो आप सभी को पता है, है ना, डेकॉर्ड्स के लिए, डकैती के लिए फेमस रहा है। घड़ियाल के लिए फेमस है, घड़ियालों के लिए फेमस है, है ना। तो याद रखना कि कौन सी अगर नदी हम बात करें इंडिया में जो घड़ियाल के लिए फेमस है तो चंबल नदी में घड़ियाल सबसे ज़्यादा नेचुरल अवस्था में पाए जाते हैं। बैडलैंड रेवाइंस के लिए फेमस है चंबल नदी। उत्तर प्रदेश, एमपी और राजस्थान से क्रॉस होकर के निकलती है चंबल नदी आपकी, ठीक है। चलो, बीहड़ क्षेत्र है, बिल्कुल बीहड़ क्षेत्र है, लेकिन अब इरिगेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं। इरिगेशन फैसिलिटीज़ है, उन जो ख़राब ज़मीनें हैं उसको कन्वर्ट किया जा रहा है अच्छी ज़मीनों के लिए, लेकिन इट विल टेक टाइम क्योंकि वो नेचुरल है ना, नेचुरली ही चंबल नदी वो ऐसा करती है, ठीक है। चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। अगला सवाल है हिस्ट्री से related. The Italian traveller who has given a very detailed description of the Vijayanagar empire, है ना, वो कौन सा ऐसा इटली का ट्रैवलर था जिसने विजयनगर साम्राज्य के बारे में एक्सट्रीमली डिटेल में सारी चीजों का वर्णन किया है, डिस्क्रिप्शन किया है? मार्को पोलो, निकोलो कॉन्टी, बारबो बारबरोसा या फिर इनमें से कोई नहीं। आप सभी का स्वागत है, जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हैं अभी, आप सभी का स्वागत है, वेलकम टू द सेशन. कितने क्वेश्चंस हैं? अच्छा, भूमि जैन का मैंने ये देखा नहीं, कितने क्वेश्चंस हैं? डिपेंड कि हम 45 से 50 मिनट एक घंटे के अंदर कितने क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस बिल्कुल भी टारगेट नहीं होता मेरा, टारगेट ये होता है कि हम कितने क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं आसानी से एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है। अगर क्वेश्चन फाइव की बात करें तो आंसर है option number B, Niccolo Conti नाम है, निकोलो कॉन्टी। ये एक ऐसे ट्रैवलर थे जो इटली से थे, जिन्होंने विजयनगर एम्पायर के बारे में डिटेल में डिस्क्रिप्शन दिया है। देखो, ट्रैवलर और एम्पायर ये आपको याद करना पड़ेगा। ये एक ऐसा टॉपिक है कि एक तरफ ट्रैवलर लिख लेना कि कौन सा ट्रैवलर था और किस एम्पायर के बारे में उसने है ना, डिस्क्रिप्शन दिया है। तो आप एक तरीके से इस तरीके से नोट्स बना सकते हो कि एक तरफ ट्रैवलर का नाम लिखो और एक तरफ एम्पायर, जैसे आपने मेगास्थनीज के बारे में पढ़ा होगा तो उन्होंने किस एम्पायर के बारे में क्या चीज़ें बोली है ना। तो ये टॉपिक इज समथिंग कि इनडायरेक्टली घुमा फिरा के ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अगले सवाल पे बढ़ते हैं। Who played the most important role in the integration of princely states after independence? स्वतंत्रता के बाद रियासतों का एकीकरण करने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद? करेक्ट है, मुकुंद जोशी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है कि करेक्ट ऑप्शन है आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल। बिल्कुल सही बात है। देखो, अब जिनको बिल्कुल भी हिस्ट्री के बारे में आइडिया नहीं है उनको बता दें कि ये एक्चुअली है क्या। इंडिया जब आज़ाद हुआ था उसमें बहुत सारे स्टेट्स थे, है ना। 1947 की अगर हम बात बात करें तो बहुत सारे राज्य बने हुए थे, प्रोविंसेस थी बेसिकली। राज्यों को राज्य नहीं कहते थे उस समय, हम प्रोविंस कहते थे, है ना। प्रोविंस थी जैसे अवध, है ना, अवध थी, मद्रास थी, बॉम्बे, कलकत्ता, ये सारे क्या थे, अलग अलग प्रोविंसेस थी। इन प्रोविंसेस के अलावा कुछ प्रिंसली स्टेट्स थे, है ना, देसी रियासतें थी। कुछ क्या थी, देसी रियासतें थी, प्रिंसली स्टेट्स थे। अब 1947 में जब इंडिया आज़ाद होता है तो कुछ प्रोविंसेस ने तो ज्वाइन कर लिया इंडिया को, बट कुछ ऐसी देसी रियासतें थीं जो ज्वाइन नहीं करना चाहती थी। क्यों? क्योंकि उनके पास ऑप्शन था या तो इंडिया ज्वाइन करें, पाकिस्तान ज्वाइन करें या इंडिपेंडेंट रहें, है ना। तीन ऑप्शन थे इनके पास, इंडिया ज्वाइन करने का, पाकिस्तान को ज्वाइन करने का, या फिर तीसरा ऑप्शन था रिमेन इंडिपेंडेंट, है ना। अब उसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था कि उन्होंने स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन में बहुत मदद की कि किस स्टेट को किस क्षेत्र में जोड़ना चाहिए, कौन सी देसी रियासत किस तरीके से एंट्री करेगी इंडिया में, उस सब में सबसे बड़ा रोल निभाया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन में, इंटीग्रेशन में, कि इंडिया को जो आप स्ट्रक्चर देखते हो इंडिया के कि कौन से राज्य बने, किस तरीके से बने, उसमें सबसे बड़ा रोल निभाया था किसने, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है। चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। चरकुला नृत्य नाम है, चरकुला नृत्य, है ना, ये डांस किस स्टेट का है? गुजरात, एमपी, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार?
चरकुला नृत्य, देखो अलग अलग स्टेट्स के कुछ कुछ फेमस डांसेस होते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, और स्पेशली अगर आप UP की बात कर रहे हो तो UP के जितने भी कल्चरल डांस है, फोक डांसेस है, उन सबको ध्यान में रखना है, नाम याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, उत्तर प्रदेश का एक नृत्य है चरकुला नृत्य, ठीक है, चरकुला डांस उत्तर प्रदेश का है। अगर गुजरात की बात करें तो फोक डांसेस में एक डांडिया फेमस है इनका, और गरबा, ठीक। एमपी की अगर हम बात करें तो एमपी क्योंकि ट्राइबल एरिया है, ट्राइब्स यहाँ पे भी काफ़ी सारी हैं, तो अलग अलग ट्राइब्स के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डांसेस हैं यहाँ पे फेमस है। बिहार की अगर हम बात करें तो रासलीला इंपॉर्टेंट डांस है, छाओ डांस इंपॉर्टेंट है, है ना, छाओ नृत्य भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है बिहार से रिलेटेड। तो जो फोक डांसेस हैं और जितने भी आपके क्लासिकल डांसेस हैं किसी किसी स्टेट्स के, वो इंपॉर्टेंट है याद करना आपको, ठीक। चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। हर्षवर्धन की कैपिटल क्या थी? हर्षवर्धन की राजधानी क्या थी? क्वेश्चन नंबर एट। जितने भी लोग मेरे साथ अभी जुड़े हुए हैं आप सभी का स्वागत है, वेलकम टू द सेशन. हम्म, हर्षवर्धन की अगर हम बात करें तो हर्षवर्धन एक ऐसे राजा थे जिन्होंने भी बहुत कम उम्र में क्या किया था, गद्दी हासिल की थी। और कन्नौज, शशांक राजा जो थे, शशांक को रिप्लेस करके कन्नौज में उन्होंने क्या की थी, अपनी कैपिटल बनाई थी, ठीक है। तो हर्षवर्धन की कैपिटल क्या थी? ऑप्शन नंबर सी कन्नौज, ठीक है, यस। चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। बुद्धा से रिलेटेड है, बुद्धिज्म और जैनिज्म बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन बनाता है हिस्ट्री में, specially examination point of view से। Where did Buddha give his first sermon? Buddha ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में, बोध गया, लुम्बिनी या कुशीनगर?
देखो अगर हम टॉपिक की बात करें ना, जैसे हिस्ट्री में कि कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तो कुछ पोर्शंस तो आपके ऐसे हैं जैसे बुद्धिज्म और जैनिज्म, है ना, ये दो टॉपिक तो बहुत इंपॉर्टेंट है जिनसे क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। बुद्धिज्म और जैनिज्म, ये दो ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं कि कब ओरिजिन हुआ था, कब उन्होंने पहला सरमन दिया, मतलब पहला उपदेश दिया, कब उनकी मृत्यु हुई, कहाँ पे मृत्यु हुई, कौन कौन से उनके कह सकते हो कि फॉलोअर्स थे, क्या सारे चीज़ें थी, है ना। तो वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर इस क्वेश्चन की हम बात करें कि पहला सरमन उन्होंने कहाँ दिया था, तो पहला सरमन दिया था उन्होंने सारनाथ में। सारनाथ कहाँ पर है? वाराणसी में है, है ना, बनारस, वाराणसी। डियर पार्क है यहाँ पे, डियर पार्क, उसी में उन्होंने क्या किया था, अपना पहला उपदेश दिया था जब उनको कैवल्य प्राप्त हो गया था, मतलब जब उनको, सॉरी कैवल्य नहीं कह सकते, जब उनको एनलाइटनमेंट प्राप्त हुआ था, है ना, जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी, उसके बाद पहला सरमन जब दिया था तो सारनाथ में दिया था। इसको एक आ, इसको क्या बोलते हैं, इसको एक नया एक कॉन्टेक्स्ट भी दिया जाता है, कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन। धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है, जिसे जिसका मतलब होता है turning the wheel of life, ठीक है, turning the wheel of life. तो ये रिलेटेड है किससे? सारनाथ से, ठीक है। um, ठीक है, अगर कुशीनगर की हम बात करें तो कुशीनगर कहाँ पर है? कुशीनगर है बिहार में, ठीक है। कुशीनगर उत्तर प्रदेश और बिहार के बॉर्डर पे है। ये वो प्लेस है जहाँ पे उन्होंने फाइनल रेस्टिंग प्लेस आप कह सकते हो, जहाँ पे उनकी मृत्यु हुई थी, तो फाइनल रेस्टिंग प्लेस कहा जाता है इसको, कुशीनगर को, ठीक है। लुम्बिनी की अगर बात करें तो लुम्बिनी क्या है? लुम्बिनी कहाँ पर है? नेपाल में है। इनफैक्ट लुम्बिनी के बारे में आपने पढ़ा भी होगा कि आ, अभी इंडिया और नेपाल ने एक आ, आ, क्या बोल सकते हैं कि अंडरस्टैंडिंग एमओयू साइन किया है, जिसमें लुम्बिनी में एक टेम्पल बन रहा है बुद्धिज्म रिलीजन से रिलेटेड। इंडिया उसमें क्या कर रहा है, मदद कर रहा है। इनफैक्ट नरेंद्र मोदी ने अभी वहाँ पे क्या किया है, शिलास्था किया है, है ना, वहाँ पे। तो लुम्बिनी बर्थ प्लेस जहाँ पे बुद्धा जी पैदा हुए थे, बर्थ प्लेस है। बोध गया क्या है? बोध गया जहाँ पे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, एनलाइटनमेंट हुआ था बोधि ट्री के नीचे, एनलाइटनमेंट अंडर बोधि ट्री।
ठीक है, तो ये चार प्लेसेस आपको ध्यान रखना है, चार प्लेसेस इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलो आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Computer memory is measured by, computer की अगर स्मृति की मापन किया जाए, जो मेमोरी होती है कंप्यूटर की, उसको किसमें मेजर किया जाता है? वोल्ट, एम्पियर, बिट्स या ohms? Computer memory I think ये तो आजकल के ज़माने में सबको ही पता होना चाहिए, है ना, कि किसमें मेजर किया जाता है। तो बिट्स, है ना, बिट्स में मेजर करते हैं, बिट्स एंड बाइट्स। आपको पता होगा, जैसे एम बी बोलते हो ना, इतने एम बीज हैं, इतने जी बी का डेटा है, तो ये जो बिट्स और बाइट्स होते हैं उससे ही मेजर किया जाता है कंप्यूटर की मेमोरी को। ठीक है, वोल्ट एम्पियर सबको पता है, वोल्ट किसके लिए होता है, वोल्टेज के लिए होता है, एम्पियर किसके लिए होता है, करंट के लिए होता है। ये कंप्यूटर की मेमोरी और ओल्स एज सच कुछ नहीं होता है। ठीक है, इंडिया की पहली सैटेलाइट जो स्पेस में भेजी गई थी उसका नाम क्या था? India first satellite sent into space was Bhaskar, Rohini, Aryabhata या फिर एप्पल। बाइट्स, बाइट्स की स्पेलिंग होती है B Y T E S, B I नहीं होता है। बी आई टी ई का मतलब तो हो जाएगा काटना, बी वाई टी ई होता है बाइट्स। हाँ, तो पहली सैटेलाइट जो भेजी गई थी वो कौन सी थी? करेक्ट ऑप्शन है आपका option number C, Aryabhata. India की जो पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट थी वो भेजी गई थी। कब भेजी गई थी? ये भेजी गई थी 19 अप्रैल 1975। कहाँ से भेजी गई थी? यूएसएसआर से भेजी गई थी। ठीक है, यूएसएसआर से भेजी गई थी 1975 में इंडिया की पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट जिसका नाम था आर्यभट्ट। ठीक, आर्यभट्ट। आप जितने भी लोग ना आंसर कर रहे हैं तो अपना ऑप्शन के आगे क्वेश्चन नंबर लिख दिया करो, क्वेश्चन लिख दिया करो, ठीक है, वरना होता क्या है कि आपका आंसर डिले तरीके से आता है तो पता नहीं चलता किस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। अगले सवाल पे बढ़ते हैं। In which type of rock the fossils are found? जीवाश्म किस प्रकार के शैल या चट्टानों में पाए जाते हैं? आग्नेय चट्टान, परतदार चट्टान, रूपांतरित शैल या इनमें से कोई नहीं। परतदार कह सकते हो या इसको अवसादी भी कह सकते हैं।
ऑटो करेक्ट हो गया, कोई बात नहीं। हम्म, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस तरीके की चट्टानों में फॉसिल्स पाए जाते हैं? देखो करेक्ट ऑप्शन अगर हम बताएं तो ऑप्शन तो बी होगा, सेडिमेंट्री रॉक्स होंगी, परतदार शैलें होती हैं जिनमें जीवाश्म पाए जाते हैं। अब सवाल ये है कि ये इग्नियस रॉक क्या होता है, मेटामॉर्फिक क्या होता है? तो आई थिंक आपने रॉक्स के बारे में पढ़ा होगा, बट एक बार शॉर्ट में डिस्कशन कर लेते हैं कि ये क्या होते हैं, किस तरीके की चट्टानें होती हैं। आग्नेय चट्टानें, नाम से ही पता चल रहा है कि किस तरीके की चट्टानें होंगी, वॉल्केनिक इरप्शन से जो बनती है, है ना। ज्वालामुखी जब फटता है तो अंदर से मैग्मा निकलता है, और मैग्मा जब सतह पे आकर के ठंडा हो जाता है तो वो किस तरीके की चट्टान बनाता है, आग्नेय चट्टान बनाता है, इग्नियस रॉक बनाता है। पहली चीज तो इसमें जीवाश्म क्यों नहीं होते, रीजन ये है कि बहुत गर्म होता है ना। मैग्मा जब आपके 5000 डिग्री सेल्सियस वाले टेम्परेचर से अंदर से निकल के आ रहा है तो मैग्मा गर्म होता है, तो उतने में जितने भी रिमेन्स होते हैं वो सब खत्म हो जाते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज की इतनी डेप्थ से निकल के आ रहा है तो डेप्थ में ऑर्गेनिज्म पहुंचते ही नहीं है, जीवाश्म होंगे कैसे फिर, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक्स क्या होते हैं, जो आपके अवसादों से बनते हैं, सेडिमेंट से बनते हैं। ये नदियां जो पहाड़ से चलती हैं और प्लेन एरिया में आती हैं तो पहाड़ों को काट काट के अवसाद बनाती हैं, सेडिमेंट्स बनाती हैं। वही सेडिमेंट्स क्या होते हैं, एक जगह इकट्ठा होते हैं, लिथिफिकेशन होता है, परत बनती है उनकी, और परत दर परत वो क्या होते हैं, इकट्ठा होते चले जाते हैं। तो ऐसे बनती है आपकी सेडिमेंट्री रॉक। मेटामॉर्फिक रॉक हैं या रूपांतरित शैलें होती हैं जो हाई टेम्परेचर और प्रेशर के साथ, उच्च तापमान और दबाव से बदल जाती हैं। इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक्स पे अगर हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर डाला जाए तो वो चट्टानें चेंज हो जाती हैं और बन जाती हैं क्या आपकी मेटामॉर्फिक रॉक, ठीक है। तो ये तीन तरीके की चट्टानें होती हैं, igneous, sedimentary and metamorphic. Fossil fossils जो मिलते हैं वो मिलते हैं आपके अवसादी चट्टानों में, सेडिमेंट्री रॉक्स में, ठीक है। चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, which gas is present in abundance in atmosphere? वायुमंडल में कौन सी गैस सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है? आई थिंक ये क्वेश्चन तो सबको पता होगा इसका आंसर, सभी लोग इसका करेक्ट आंसर दें। इसका क्वेश्चन का आंसर तो सबको ही पता होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यस यस, बिल्कुल सही जवाब दिया है, काफ़ी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है। उज्जवल दीक्षित हैं, मुकुंद जोशी, प्रहलाद, साधना कुमारी, आप सभी का करेक्ट ऑप्शन है कि नाइट्रोजन। बिल्कुल सही बात है कि अगर हम एटमॉस्फेयर की बात करें, कॉम्पोजिशन की बात करें, तो सबसे ज़्यादा किस, कौन सी गैस मिलती है? नाइट्रोजन, लगभग लगभग 78%, है ना। ऑक्सीजन की अगर हम बात करें तो ऑक्सीजन 21% मिलती है। कार्बन डाइऑक्साइड की अगर हम बात करें तो 0.03%, ठीक है, और हाइड्रोजन ट्रेसेस में मिलती है, है ना। तो गैस की जो मात्रा है, है ना, गैस की जो मात्रा है वो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन की है, फिर ऑक्सीजन की, कार्बन डाइऑक्साइड की तो बहुत कम है, लेकिन ग्रीन हाउस गैस सबसे ज़्यादा जो रोल प्ले करती है गर्मी पैदा करने में वो है आपके कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक, चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़े। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी हवा ऐसी है जो वर्ष में, साल में दो बार अपनी दिशा परिवर्तित करती है? Which wind changes its direction twice a year? साल में दो बार ये अपना डायरेक्शन बदलती है। Trade wind, east wind, monsoon wind या पोलर विंड? व्यापारिक हवा, पछुआ हवा, मॉनसूनी हवा या फिर ध्रुवीय हवा। कौन सी हवा दो बार अपना डायरेक्शन बदलती है साल में? हवाओं के बारे में पढ़ा है आप सभी ने? यस, देखो अगर हम ट्रेड विंड की बात करें, पहली चीज तो ट्रेड विंड एलिमिनेट करके देखते हैं ऑप्शंस, अगर नहीं समझ में आता है। ट्रेड विंड क्या होती है? प्लानिटरी विंड होती है, मतलब पूरे साल एक ही डायरेक्शन में चलती है, तो ये हवा तो बदल नहीं सकती, तो ट्रेड विंड नहीं होगा। ईस्ट विंड की अगर हम बात करें, इसका तो डायरेक्शन ही नाम से ही पता चल रहा है, पछुआ, पश्चिम से चल रही है, तो नहीं होगी, है ना। पोलर विंड पोल से आ रही है, तो ऐसा तो होगा नहीं कि इक्वेटर से चलने लगेगी, तो पोलर विंड भी नहीं हो सकती। करेक्ट ऑप्शन होगा आपका क्या? Monsoon wind. मानसून कैसी होती है? एक टेम्परेरी हवा होती है जो साल में डायरेक्शंस अपने बदलती रहती है। अगर इंडिया की बात करें हम कि इंडिया में मानसून की शुरुआत कैसे होती है, है ना, तो साउथ वेस्ट मानसून आप बोलते हो, इस तरीके से मानसून एंटर करता है, है ना, तो ये डायरेक्शन क्या है? साउथ वेस्ट मानसून विंड हो गई। फिर जब मानसून रिट्रीट करता है तो कहाँ से रिट्रीट करता है? नॉर्थ ईस्ट से, है ना। तो दो बार इसका डायरेक्शन बदलता है, एक होता है नॉर्थ ईस्ट से आता है नॉर्थ ईस्ट मानसून विंड्स, और एक तरफ आता है आपका साउथ वेस्ट मानसून, ठीक है। तो मानसूनी हवा क्या है, साल में दो बार अपनी डायरेक्शन बदलती है, ठीक। तो ये डायरेक्शंस अपनी चेंज कर रही है, ठीक। बढ़े अगले सवाल पे।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The reason for the origin of tide, ज्वार भाटा की उत्पत्ति का सबसे बड़ा कारण क्या है? पृथ्वी का घूर्णन, ध्रुवीय उच्च वायु भार, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण या फिर अनियत वही हवाएं, erratic winds, moon's gravity, polar high winds या फिर अर्थ रोटेशन। ज्वार भाटा के बारे में पढ़ा है आपने? The monsoon starts from south west and changes its direction from Arakan Yoma. पूरी तरीके से तो आपका स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है कि अराकान योमा से वो अपना डायरेक्शन बदल लेता है। डायरेक्शन अराकान योमा से टकरा करके चेंज होता है जब वो नर्मदा की घाटी पे बहना शुरू करता है। दो ब्रांचेज होती है ना मानसून की, एक अरेबियन सी से आती है, एक बे ऑफ बंगाल से आती है। ज्वार भाटा की अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की, देखो क्वेश्चन इसलिए हम बोल रहे हैं आपको, आप ऑप्शन लिख दिया करो कि अब समझ में नहीं आता कि आपने किस क्वेश्चन का आंसर दिया है, है ना। अगर क्वेश्चन फिफ्टीन की हम बात करें कि ज्वार भाटा की उत्पत्ति का सबसे बड़ा कारण क्या है, तो सबसे बड़ा कारण होता है मून की ग्रेविटी, ऑप्शन नंबर सी। बहुत लोगों ने अर्थ रोटेशन बोला है, लेकिन अर्थ रोटेशन नहीं होगा, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा मून्स ग्रेविटी। अब क्वेश्चन पूछ रहा था कि उत्पत्ति का कारण क्या है, तो जो सबसे क्लोजेस्ट आंसर होता है वो होता है टाइड। क्या होता है, है ना, टाइड क्या होता है? The regular rise and fall of water. पानी क्या करता है, एक बार उठता है और एक बार गिरता है, है ना, उसको कहा जाता है ज्वार भाटा। अब ये पानी जो खिंचता है, पानी उठ रहा है या गिर रहा है, ये क्या रीजन हो सकता है? उसका रीजन होता है चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल। सूर्य और चंद्रमा दोनों क्या करते हैं, अट्रैक्शन लगाते हैं अर्थ पे। अगर हम अर्थ की बात करें, ये अर्थ है, ठीक है, मान लेते हैं ये मून है और इधर आपका सन है, तो ये दोनों अर्थ के पानी पे क्या कर रहे हैं, अट्रैक्शन लगा रहे हैं, गुरुत्वाकर्षण बल लगाते हैं, तो दोनों ही पानी को खींचने की कोशिश करते हैं। अब भले ही सूर्य की ग्रेविटी ज्यादा है, है ना, चंद्रमा से तो डेफिनेटली ज्यादा है, लेकिन सन क्या है, डिस्टेंस भी तो ज्यादा है, है ना, सूर्य की दूरी भी ज्यादा है, तो मून का जो ग्रेविटेशन है वो पानी पे ज्यादा इफेक्टिव देखने को मिलता है और उसके कारण पानी अर्थ का क्या होने लगता है, एक तरफ से उठता है, जिसे हम कहते हैं टाइड। ठीक है, तो ज्वार भाटा का अगर आप लॉजिक पूछो कि ज्वार भाटा जनरेट क्यों हो रहा है, तो उसके पीछे रीजन होता है मून्स ग्रेविटी, चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण। ठीक, चलो अगले सवाल पे बढ़ते हैं। गोबी, कालाहारी, अटाकामा और सहारा, ये सब क्या है, है ना, what is this? Gobi, Kalahari, Atacama और सहारा क्या है?
Question number 16, Gobi, Kalahari, Atacama और सहारा क्या है? देखो बहुत स्टूपिड सा क्वेश्चन है बट ध्यान देने वाली बात है। वेजिटेबल के नाम नहीं है, साइक्लोनिक स्टॉर्म नहीं है, टेम्परेट ग्रासलैंड नहीं है। करेक्ट ऑप्शन क्या है? मरुस्थल है, डेजर्ट्स हैं, है ना। Gobi desert, Kalahari desert, Atacama desert और सहारा डेजर्ट। गोबी कहाँ पर है? तिब्बत के एरिया में है, है ना। कालाहारी की अगर हम बात करें तो कहाँ पर है? अफ्रीका में है, ठीक। अटाकामा की अगर हम बात करें तो अटाकामा कहाँ पर है? साउथ अमेरिका में है। चिली का जो एरिया है, चिली एक कंट्री है वहां पे ना, साउथ अमेरिका में, वहां पर है। सहारा सभी को पता है, वेस्ट अफ्रीका की अगर हम बात करें तो नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका वाला एरिया क्या है? सहारा डेजर्ट का है, है ना। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल भी क्या है आपका? सहारा डेजर्ट है, है ना। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल, world's largest desert Sahara desert है, है ना। ठीक, क्वेश्चन नंबर 16। अगले सवाल पे बढ़ते हैं। देखो फिर से बुद्धिज्म से एक क्वेश्चन आया था, तो अब जैनिज्म का एक क्वेश्चन है। ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर कौन था जैनिज्म रिलीजन का? तेईसवां तीर्थंकर कौन था? ऋषभदेव, महावीर स्वामी, पारसनाथ या फिर Mallinath? Question number 17। Hmm, correct option क्या होगा? ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर 17 का। प्रहलाद तो 18 का आंसर दे रहे हैं, 18 तो क्वेश्चन भी नहीं पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 17 पूछा गया है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है आपका? ऑप्शन नंबर सी, पारसनाथ, है ना। पारसनाथ क्या थे आपके? तेईसवें तीर्थंकर थे। चौबीसवें लॉर्ड महावीरा, है ना। लॉर्ड महावीरा क्या थे आपके? ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर थे। और तेईसवें तीर्थंकर कौन थे आपके? पारसनाथ देव, ठीक है।
क्लियर? अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which of the following river does not form a delta? निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? गंगा, नर्मदा, महानदी या फिर कावेरी? कौन सी ऐसी नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती है? हाँ जी, फर्स्ट ऋषभ देव थे, फर्स्ट तीर्थंकर आपके ऋषभ देव थे, लॉर्ड ऑफ कह सकते हैं विष्णु के अवतार माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 की अगर हम बात करें कि कौन सी ऐसी नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती है, तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसका नर्मदा। ठीक है, ये बनाती है क्या? एस्चुरी। जितनी भी आपकी बड़ी नदियां हैं जो आपके बे ऑफ बंगाल में जाकर के गिरती हैं, बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, वो ज़्यादातर नदियां क्या बनाती हैं? आपका डेल्टा बनाती हैं। जैसे गंगा हो गई, महानदी है, कावेरी है, ये तीनों नदियां क्या करती है? डेल्टा बनाती हैं। लेकिन जो आपकी वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं, वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है ना, या कह दो जो अरेबियन सी, सी में गिरती हैं, अरब सागर में गिरती हैं, वो सारी नदियां में मैक्सिमम नदियां हैं जो डेल्टा नहीं बनाती हैं। डेल्टा ना बनाने का रीज़न ये है कि पहली चीज़ तो बहुत शॉर्ट नदियां होती हैं, पत्थर जिस पत्थर पे फ्लो कर रही हैं उनके पास उतने सेडिमेंट्स नहीं होते हैं, तो वो क्या बनाती हैं? एस्चुरी बनाती हैं। ठीक है, तो दो तरीके के रिवर सिस्टम आपको साउथ में देखने को मिलता है। एक होता है आपका जो ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स होती हैं जो बंगाल की खाड़ी की तरफ जाके गिरती हैं, दूसरी नदियां होती हैं जो अरब सागर में गिरती हैं। अरब सागर में गिरने वाली नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं, जबकि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां डेल्टा बनाती हैं और बड़ा डेल्टा बनाती हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन मुकुंद जोशी आपने क्या लिखा है? Only river of Bay of Bengal. चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who is the first Indian women to win a gold medal in 400 metre race in the Asian Games? एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला कौन थी जिसने 400 मीटर दौड़ में पार्टिसिपेट किया था? देखो, क्योंकि एशियन गेम्स इंपॉर्टेंट हैं तो इस बार चांसेस हैं कि सिर्फ इस बार के एशियन गेम्स से क्वेश्चन ना बने, बल्कि जो हिस्ट्री से रिलेटेड भी हैं उनसे भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, है ना। ऑप्शंस इस तरीके से क्वेश्चंस आ सकते हैं।
यस, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा option number C, Kamaljeet Sandhu. ठीक है, इन्होंने 1992 का एशियाई खेल जो हुआ था, जो बैंकॉक में ऑर्गेनाइज किया गया था, उसमें इन्होंने पहला स्वर्ण पदक जीता था। इनफैक्ट पहली विमेन ऑल अराउंड पूरे जितने भी एशियाई खेल हुए हैं उनमें पहला स्वर्ण पदक जीता था कमलजीत संधू। कहाँ से बिलोंग करती हैं? पंजाब से बिलोंग करती हैं। और इन्होंने 1992 बैंकॉक का एशियाई खेलों में पहला स्वर्ण पदक, पहली भारतीय जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। ठीक है, चलो राइट, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और ये सेशन का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। ठीक है, question number 20, the total population of Uttar Pradesh is dash percentage of the population of India. Uttar Pradesh की कुल आबादी भारत की आबादी का कितना प्रतिशत है? क्वेश्चन नंबर 20। हम्म, इंडिया की टोटल पॉपुलेशन का अगर हम प्रतिशत निकालें कि UP की पॉपुलेशन कितनी आती है, तो अप्रॉक्सीमेटली मान सकते हैं 16.4 या 16.5% के आसपास आती है। तो एग्जैक्ट डेटा नहीं याद करना है, एक रेंज याद रखना कि 16 प्रतिशत, 16.5, 16.4 का जो परसेंटेज है वो वेरी करता है। तो UP की population is 16.5% of the population of India. ठीक है, चलो आज के सेशन को हम यहीं पे समाप्त करेंगे। क्वेश्चन नंबर 20 हमारा लास्ट क्वेश्चन था। कल ये सेशन फिर से दिन में 2 बजे आएगा प्रैक्टिस सेट के साथ। शाम में 4 बजे जीडी और एसएससी के लिए स्पेशल बैचेस चल रहे हैं एसएससी के लिए, तो शाम में 4 बजे आप मेरे साथ ज्वाइन इन कर सकते हैं एसएससी के बैच के लिए। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आपको जो सेशन रहा है उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा इसके टेलीग्राम चैनल पे ही। कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, वो आप मेरे साथ इस पर शेयर कर सकते हैं। कल दिन में 2 बजे फिर से ये क्लास होगी और शाम में 4 बजे जो क्लास होने वाली है वो एसएससी से रिलेटेड है। तो अगर आप एसएससी के भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो शाम में 4 बजे मेरे साथ लाइव ज्वाइन इन कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। कल मिलेंगे आपसे फिर से दिन में 2 बजे। अगर सेशन पसंद आया तो सेशन को आपको क्या करना है, लाइक करना है और कल फिर से मेरे साथ जुड़ना है। ठीक है, thank you everyone and keep learning.